हेलो प्यारे बच्चों, मैं हूं मेघा बलानी और स्वागत करती हूं आप सभी का आज की क्लास में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पत्र लेखन। बहुत इंपॉर्टेंट, सभी बोर्ड्स में आने वाला, किस तरह से लिखा जाता है, क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, उन सभी पे बात करेंगे। और इस चीज़ को सिर्फ और सिर्फ रटना मत, समझना और अंडरस्टैंड करना कि मैं क्या बोलना चाहती हूँ और उसी चीज़ को समझ के करना, क्योंकि इससे क्या होगा, आपके पास कोई भी पत्र आ जाएगा तो वहाँ पे आप कंफ्यूज नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि कई बार पत्रों के अलग-अलग प्रकार होते हैं और हमको लिखने को मिल जाता है। लिखना हमको पता है कि हमको क्या सोच के लिखना है, वो हम सभी अपनी क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग लिख लेते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बात की जाती है वो बात की जाती है फॉर्मेट पे। तो फॉर्मेट आप हर बार हर पत्र का अलग-अलग याद रखोगे नहीं ना, भूल जाओगे कि भाई किस तरह से किस कौन से पत्र को कैसे लिखना है। तो कुछ बेसिक फॉर्मेट देखेंगे और उसी के अंदर चेंजेस देखेंगे कि किस किस तरह से हम चेंज करते हैं। तो सबसे पहले पत्र लेखन में क्या समझना है आपको कि पत्र लेखन कितने प्रकार का होता है और उसी के आधार पर उसके कौन-कौन से और प्रकार होते हैं और उसे किस तरह से लिखना है उस पर बात करेंगे। एग्जाम में फाइव मार्क्स का तो आपका पत्र आता ही आता है, तो इसको आपको बहुत अच्छे से लिखना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है, उन सभी पे चर्चा करेंगे। तो जब पत्र लिखा जाता है तो पत्र लिखते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, जिससे क्या होता है सामने वाले को आपकी बात अच्छे से समझ में आ जाए। तो पहला पॉइंट होता है कि आपकी जो भाषा हो वो कैसी होनी चाहिए, स्पष्ट होनी चाहिए। स्पष्ट मतलब आप जो कहना चाहते हो वो बात सामने वाले को सही सही समझ में आनी चाहिए। तो इसलिए जब आप पत्र लिखोगे तो एक, उसको एक बार खुद पढ़ के देखोगे और देखोगे कि जैसा मैं सामने वाले को समझाना चाहता हूँ या अपनी बात रखना चाहता हूँ वैसा ही वो समझ पाएगा या नहीं समझ पाएगा, तो वो आपकी भाषा से समझ में आएगा। तो आपको जब भी पत्र लिखना है तो फिर से अपनी भा-, अपने पत्र को एक बार पढ़ना है, तो स्पष्ट होना चाहिए। दूसरा, सरल भाषा का प्रयोग करना है, टफ टफ वर्ड्स नहीं लेने हैं, अलग सी कोई भाषा लेके नहीं डालने हैं, कोई ऐसे शब्दों को नहीं डालना है जिसका मीनिंग समझ में नहीं आ रहा हो, तो बिल्कुल सरल भाषा को यूज़ करना है। तीसरी चीज़, जब आप यूज़ कर रहे हो, जब आप पत्र लिख रहे हो तो आपकी भाषा जो है वो बिल्कुल सामने वाले को कैसी दिखनी चाहिए, सूदिंग लगनी चाहिए, ऐसे ऑर्डर वाली चीज़ें नहीं लगनी चाहिए। आप जो भी चीज़ कर रहे हो, जो भी बात कह रहे हो वो रिक्वेस्ट फॉर्म में होना चाहिए, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप सामने वाले को ऑर्डर दे रहे हो, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और उसी के आधार पर आपको क्या करना है, पत्र को लिखना है। अब बात करते हैं पत्र के प्रकार की कि पत्र के प्रकार कितने टाइप के होते हैं। तो दो तरह के पत्र होते हैं, कौन-कौन से? एक होता है आपका औपचारिक पत्र और दूसरा होता है अनौपचारिक पत्र। तो पत्र लेखन के प्रकार कौन-कौन से हैं? पहला है औपचारिक पत्र और दूसरा होता है आपका अनौपचारिक पत्र। पहले औपचारिक और अनौपचारिक को समझो कि क्या होता है। औपचारिक, जब हम औपचारिक यानी कि फॉर्मेलिटी के लिए लिखते हैं, और जब हम अनौपचारिक यानी फॉर्मेलिटी नहीं होती है, इनफॉर्मल होके लिखते हैं, वो कहलाता है हमारा अनौपचारिक। तो औपचारिक क्या होगा, जहां पर आप जिसको भी लिख रहे हो उसका आपके साथ कोई रिलेशन नहीं होगा, यानी खून वाला रिलेशन या सगे संबंधी वाला रिलेशन नहीं होगा। जबकि अनौपचारिक में आपके किसी रिलेटिव या सगे संबंधी या घर वाले या उनके आसपास के लोगों के बारे में जब आप लिख रहे होंगे तब होगा। अब इस औपचारिक और अनौपचारिक में भी कुछ टाइप्स आते हैं जिसके आधार पर आपको फॉर्मेट में चेंजेस करने होते हैं, तो उसके ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहले औपचारिक में पहला अगर हम देखते हैं तो वो है आपका प्रार्थना पत्र, जो हमने जब पत्र लिखना शुरू किया था तब से ही इस चीज को सीख रहे थे। दूसरा होता है आपका आवेदन पत्र। तीसरा होता है आपका <clears throat> शिकायती पत्र। चौथा है आपका कौन सा, कार्यालय पत्र भी बोल सकते हो या व्यावसायिक पत्र भी लिख सकते हो, कार्यालय पत्र। इसके बाद आता है एक आपका संपादक पत्र, जो अभी ट्रेंडिंग में है, जैसे इंग्लिश में देखते हैं लेटर टू एडिटर, तो ये पत्र पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, अनौपचारिक में कौन-कौन से होते हैं, जैसे बधाई पत्र कह दिया, या फिर आ, किसी को आप निमंत्रण दे रहे हो तो निमंत्रण पत्र लिख सकते हो। और चौथा, थर्ड हम बोल सकते हैं व्यक्तिगत पत्र। अब व्यक्तिगत पत्र में क्या आएगा कि जब आप अपने रिलेटिव्स को, अपने मम्मी पापा को, अपने चाचा को, किसी को भी पत्र लिख रहे हो, अपने दोस्त को, तो वो आ जाते हैं आपके व्यक्तिगत पत्र में। अब बात करते हैं इनके सभी के फॉर्मेट के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं प्रार्थना पत्र। तो देखो, प्रार्थना पत्र किस लिए यूज करते हैं, जब एक स्टूडेंट या कोई भी एक क्लास का या कॉलेज का बच्चा जब अपने ही टीचर को, अपने प्रिंसिपल को, अपने स्कूल के कर्मचारी, स्कूल के बाकी लोगों को जब पत्र लिखता है तो प्रधानाचार्य को लिख सकता है, या फिर आप अपने लाइब्रेरी के जो टीचर हैं उनको लिख सकते हो, लाइब्रेरियन को लिख सकते हो। तो जब इस तरह से पत्र लिखा जाता है तो उसको हम प्रार्थना पत्र कहते हैं। दूसरा आता है आवेदन पत्र। आवेदन पत्र कब होता है, जब आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हो या आप किसी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो या किसी और चीज़ के लिए अप्लाई करते हो, तो वहां पर जब अप्लाई करना किया जाता है तब हम किसको यूज करते हैं, आवेदन पत्र को यूज करते हैं। शिकायती पत्र, शिकायती पत्र जब शिकायत करते हैं, कैसी शिकायत, जैसे आप अपने आसपास के माहौल के बारे में शिकायत करना चाहते हैं कि आपके आसपास कोई पार्क है, वहाँ पे लोग आके बैठ जाते हैं और वहाँ पे आके शराब वराब पीते हैं, तो उसके लिए आपको अगर शिकायत पत्र लिखना है अपने नगर निगम को, या फिर आपके आसपास की सोसाइटी में सफाई नहीं रहती है उसके लिए आपको शिकायत पत्र लिखना है, रोड पे लाइट्स प्रॉपर नहीं है उसके लिए लिखना है, या रोड खराब है टूटे हुए हैं उनके लिए आपको शिकायती पत्र लिखना है, तो ये शिकायत वाले पत्र होते हैं, मतलब आप किसी चीज़ की कंप्लेन करते हैं तो वो शिकायती पत्र कहलाते हैं। नेक्स्ट आता है कार्यालय पत्र। कार्यालय मतलब ऑफिस से रिलेटेड पत्र होता है। जब आप इसको आप बिजनेस से भी ले, ले सकते हो कि जब आप अपने बिजनेस से रिलेटेड किसी को लेटर लिखते हो तो उसके लिए हम किसको यूज करते हैं, कार्यालय पत्र को यूज करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है संपादक पत्र। संपादक पत्र क्या होता है, जब आप न्यूज़पेपर के एडिटर को अपना कोई कॉलम, कोई चीज आप चाहते हो कि वो आपकी जो है पब्लिश की जाए, उसके लिए जब आप उसको पत्र लिखते हो किसी टॉपिक पे, या आपने कोई आ, कोई आर्टिकल लिखा है आप उसके बारे में बताना चाहते हो, तो उसके लिए जब आप संपादक को पत्र लिखते हो, यानी किसी आ, पत्र जो, जो क्या बोलते हैं न्यूज़पेपर वाले जो हैं उनको जब आप पत्र लिखते हो तो उसे हम कहते हैं संपादक पत्र, जिसको इंग्लिश में लेटर टू एडिटर कहा जाता है, जो आजकल सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो इस तरह से ही होते हैं सारे हमारे औपचारिक पत्र। नेक्स्ट आते हैं अनौपचारिक पत्र, जिसमें पहला है बधाई पत्र। बधाई पत्र जब आप किसी को बधाई देते हो, अब मान लो कोई पास हुआ है उसकी बधाई दे रहे हो, या किसी की जॉब लग गई उसकी बधाई दे रहे हो, किसी ने कार ले ली उसकी बधाई दे रहे हो, कोई भी बधाई पत्र जब आप अपने रिश्तेदारों में देते हो तो उसके लिए बधाई पत्र होता है। अभी आप अपने फ्रेंड को दे सकते हो, अपने पापा को दे सकते हो, अपनी मम्मी को दे सकते हो, किसी को भी दे सकते हो। नेक्स्ट आता है निमंत्रण पत्र। निमंत्रण पत्र जब आप किसी को निमंत्रण देते हो, शादी का निमंत्रण दे रहे हो, बर्थडे का निमंत्रण दे रहे हो, या और किसी भी चीज़ का अगर आप उनको इन्विटेशन दे रहे हो, घर के फंक्शन का कोई इन्विटेशन दे रहे हो, शादी का इन्विटेशन दे रहे हो, तो वो सारे आते हैं निमंत्रण पत्र में। नेक्स्ट आता है व्यक्तिगत पत्र। व्यक्तिगत पत्र में आप कोई भी पत्र ले सकते हो, जैसे आप पापा को अपने बारे में बता रहे हो, अपने हॉस्टल की लाइफ के बारे में बता रहे हो, आपको उनसे मनी ऑर्डर चाहिए उसके बारे में बोल रहे हो, मम्मी की तबीयत पूछ रहे हो, यानी जितने भी आपके फैमिली, चाचा को कुछ कहना है, चाचा से बर्थडे गिफ्ट मिला है उसके लिए आप उनको थैंक यू मैसेज कहना चाहते हो, तो ये सारी चीज़ों के लिए आप कौन से पत्र यूज़ करते हो, व्यक्तिगत पत्र यूज़ करते हो। दोनों का फॉर्मेट अलग अलग होता है। इसमें आपके हर बार आपके फॉर्मेट में कुछ कुछ चेंजेस होते हैं, उस फॉर्मेट पे हम बात करते हैं। फिर हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे, कुछ उदाहरण देखेंगे कि किस किस तरह से हमको पत्र लिखना होता है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं प्रार्थना पत्र। तो प्रार्थना पत्र का फॉर्मेट क्या होना चाहिए, सबसे पहले आपको लिखना है सारा जो भी आप लिखोगे, जितने भी आप हेडिंग्स डालोगे, वो सभी के सभी आपकी कॉपी के लेफ्ट साइड पे होना चाहिए। पहले होता था कि यहाँ पे हम सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य लिखते थे, फिर हम यहाँ से कुछ कुछ स्टार्ट करते थे, लेकिन सारी चीजें अब आपकी लेफ्ट साइड में होनी चाहिए, राइट साइड में आप कुछ नहीं लिखोगे। ठीक है, सारी चीजें लेफ्ट साइड में होनी चाहिए। तो जैसे आप अपने पास, अगर आपको यहाँ पे बोर्ड पे आपको थोड़ा उल्टा समझ में आ रहा होगा, आप ऐसे खड़े होके खुद सोचना कि मेरी कॉपी है, मेरे को इस लेफ्ट साइड पे लिखना है, ये कॉपी का पेपर है और इस पेपर को कंसिडर करके आपको इसको लेफ्ट साइड में यहाँ यहाँ पर लिखना है। सबसे पहले क्या लिखते हैं हम, सबसे पहले हम लिखते हैं सेवा में।
अब आप चाहें तो कॉमा लगाएं, ना लगाएं तो भी ठीक है, लेकिन लगा लेना ज़्यादा बेटर है, तो कॉमा लगा लेना। सेवा में, उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम लिखते हैं, अगर स्कूल को लिख रहे हैं तो आप क्या लिखोगे, श्रीमान प्रधानाचार्य जी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या लिखना है, स्कूल का नाम लिखना है। और थर्ड नंबर पर आपको क्या लिखना है, जिस शहर का नाम है, जो स्कूल है वो कहाँ पर है। फॉर एग्जाम्पल अजमेर है, जयपुर है, जो भी है आप वो यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। तो ये चीज आपको करनी है। नेक्स्ट, जैसे ही यहाँ पर ये खत्म होता है, एक लाइन छोड़नी है। छोड़ने के बाद आपको क्या लिखना है, विषय। विषय से रिलेटेड क्या है, आपको पत्र में क्वेश्चन मिलेगा, उस क्वेश्चन में आपको हो सकता है स्कूल का नाम मिले, अगर मिलता है तो लिख देना, नहीं मिलता है तो कोई भी स्कूल का नाम लिख सकते हो, ठीक है। अगर शहर दे रखा है तो लिख देना, नहीं लिखा है तो खुद से कोई भी सिटी लिख सकते हो। नेक्स्ट विषय, विषय आपको आपके पत्र में से ही मिल जाएगा कि भाई प्रार्थना पत्र में किसके लिए लिख रहे हो। भाई मान लो दो दिन के अवकाश के लिए लिख रहे हो तो क्या लिखोगे, दो दिन के अवकाश हेतु। बस कितना लिखना है, दो दिन के अवकाश हेतु, बस इतना लिखना है। विषय आपका कम से कम शब्दों में होना चाहिए, लेकिन समझ में आने वाला होना चाहिए, क्योंकि विषय देखकर ही पता कर लिया जाएगा कि आप किसके बारे में लिख रहे हो। क्योंकि जब भी आप पत्र, अभी तो सिर्फ आप एग्जाम के लिए लिख रहे हो, लेकिन कभी लाइफ में आपको रियल में कि कहीं पर किसी जगह पर पत्र लिखना होगा तो उसके लिए ही आपको यहाँ पे प्रिपेयर किया जाता है कि आपको हर एक चीज़ की नॉलेज हो जाए, जिससे समझ में आ जाए कि हाँ ये बंदा पढ़ा लिखा है। तो उसके लिए आपको क्या देखना है कि विषय जो है वो आपका बिल्कुल सही सही और कम से कम शब्दों में सामने वाले को समझ में आ जाए, ऐसा होना चाहिए। तो इसको पढ़ते ही जब कोई पत्र देखेगा, तो अगर आपने पत्र इतना बड़ा लिखा है तो वो ज़्यादा कुछ नहीं देखेगा, सबसे पहले विषय ही देखेगा कि विषय क्या है, किसके बारे में बोला जा रहा है। जैसे ही वो देख लेगा उसके बाद उसको समझ में आ जाएगा, अच्छा भाई इसके बारे में बात हो रही है, तो वो अपना माइंड सेट कर लेगा कि ओके आगे इसके बारे में ही कुछ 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 लिखा होगा। अब वो अवकाश किसके लिए चाहिए तो वो देख लेगा कि किस चीज़ के लिए चाहिए। तो उसके माइंड में फिक्स हो गया कि भाई किस पर्पज से आया है। क्योंकि जब हमारे पास भी कोई लेटर आता है तो हम क्या देखते हैं कि सामने वाले ने क्यों लिखा है, किस बारे में लिखा है। तो अगर विषय दिख जाएगा तो हमको समझ में आ जाएगा भाई इसके बारे में, फिर आप उसको डिटेल में अच्छे से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये आ गया विषय। विषय के बाद आपको लिखना है महोदय। अगर आपके टीचर मेल है तो महोदय लिखेंगे, और अगर फीमेल है तो क्या लिखेंगे, महोदया लिख देंगे। और अगर यहाँ पर भी आपकी फीमेल है तो प्रधानाचार्य जी लिखेंगे। इस चीज का ध्यान रखना, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जब हम लिखते हैं तो ये चीज़ों की गलती कर देते हैं। अगर आपको क्वेश्चन में दिया जाता है कि प्रधानाचार्य जो है उन, उनके लिए लिखना है तो ध्यान से पढ़ना कि प्रधानाचार्य है या चार्य है। अगर चार्य है तो फिर यहाँ पे महोदय ना आके महोदया आएगा, ठीक है। उसके बाद इस महोदय के बाद आपको क्या लगाना है, कॉमा लगा के यहाँ से आपको शुरू कर देना है अपना पत्र। सविनय निवेदन है कि दिस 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 जो भी जिसके बारे में कहा जा रहा है वो। तो आपको यहाँ पे पूरा का पूरा क्या लिखना है, उस विषय के बारे में लिखना है। अच्छा, ये जो विषय के बारे में लिखना है इसको हम बॉडी कहते हैं, ठीक है, लेटर की बॉडी कहते हैं। तो जब इसको आप लिखोगे तो उसको दो पार्ट में डिवाइड करना। कैसे करोगे, पहला पैरा तो आपको ये लिखना है कि आप क्या क्या बताना चाहते हो, किस किस के बारे में, कि भाई छुट्टी किसके लिए चाहिए, भाई मुझे जो है दो दिन के लिए मेरे भाई की शादी है उसके लिए मुझे दो दिन की छुट्टी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप इन फर्स्ट पैरा में लिखोगे। लेकिन जब सेकंड पैरा लिखोगे तो वहां पर आप कंक्लूजन निकालोगे, क्या बोलोगे, अतः मैं चाहता हूँ या मे, अतः मेरी आ, मेरी इच्छा है या मेरी आशा है कि आप मुझे दो दिन का अवकाश दें, मैं आपका बहुत ही आभारी रहूँगा, कृपा करके। ऐसी ऐसी जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आपको नेक्स्ट पैरा में लिखनी है, ठीक है। फर्स्ट वाले में आपको पूरा का पूरा कंटेंट ये लिखना है कि आप किसके बारे में बात कर रहे हो, और सेकंड वाले में आप उसका कंक्लूजन निकालेंगे कि आप क्या चाहते हैं, ठीक है। तो पढ़ने वाला क्या करेगा, जब भी आप लेटर लिखो तो खुद को सोच के लिखो कि जब मुझे कोई लेटर देगा तो मैं उस चीज उस, उसमें क्या-क्या चीज़ें चाहूँगा। अगर ये चीज़ें सोचोगे तो आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि पत्र कैसे लिखना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको अपने बॉडी को दो पार्टों में, सॉरी अपनी बॉडी को नहीं, लेटर की बॉडी को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है। उसके बाद जैसे ही यहाँ पे ये खत्म होता है, जैसे आपका ये फर्स्ट पैरा खत्म हुआ, फिर सेकंड में आपने उसका कंक्लूजन निकाल दिया, कंप्लीट यहाँ पर हो गया। अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट लाइन में आपको लिखना है आपका आज्ञाकारी शिष्य, उस शिष्य का नाम लिख देना। नाम अगर आपको दे रखा हो क्वेश्चन में तो लिख देना, और अगर नहीं दे रखा है तो नाम आप अवॉइड करके क ख ग भी लिख सकते हो या किसी का नाम कोई अदर पर्सन का लिख सकते हो, चलेगा। क ख ग लिख दो, ए बी सी लिख दो, कुछ भी लिख सकते हो, ये आपके ऊपर है, ठीक है। वैसे कहते हैं कि नाम नहीं लिखना चाहिए, बट अगर आप लिख दोगे, कोई अदर पर्सन का नाम लिख दोगे तो चलेगा। नेक्स्ट लास्ट में आपको क्या लिखना है, अपनी कक्षा लिखनी है, ठीक है। अपनी कक्षा के साथ अपना क्या लिखना है, रोल नंबर लिखना है। तो सामने वाले को क्या समझ में आएगा, टीचर को ये समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई इस बच्चे का ये ये रोल नंबर है, इस क्लास का बच्चा है, उसको ये ये प्रॉब्लम है, ये ये चीज़ें उसको चाहिए, ठीक है। ये तो हो गया आपका कौन सा वाला पत्र, जब आप प्रार्थना पत्र लिख रहे हो। अब बात करते हैं बाकी के पत्र जो हैं, तो बाकी के पत्र कौन से हो गए। अब आपका शिकायती पत्र भी आ सकता है, या आपका कार्यालय पत्र भी आ सकता है, संपादक पत्र भी आ सकता है। तो अलग-अलग पत्र आते जाएंगे तो आप उनको कैसे लिखोगे, तो उसको लिखने के लिए आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा क्या बनना पड़ेगा, थोड़ा सा स्मार्ट बनना पड़ेगा। और इसी पत्र में मैं आपको बताऊंगी कि किस किस तरह से आप चेंजेस करके अपने शिकायती पत्र में कन्वर्ट कर सकते हो, आप इसे संपादक पत्र में कन्वर्ट कर सकते हो, आप इसको ऑफिस से रिलेटेड पत्र में कन्वर्ट कर सकते हो, आप इसको आवेदन पत्र में भी कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पहली चीज ये जो सेवा में है ये तो आपको यहीं रखनी है। दूसरी चीज क्या लिखा हुआ है, श्रीमान प्रधानाचार्य जी। तो प्रधानाचार्य, प्रधानाचार्य जी जो दे रखा है, इसकी जगह अब आपको क्या लिखना है, मान लो आपको क्वेश्चन में दे रखा है कि भी नगर निगम के अध्यक्ष को लिखना है या आपको अपने सचिव को लिखना है या किसी भी चीज, किसी भी पर्सन को लिखना है, तो उसका जो ओहदा है, उसका जो पद है, वो पद आपको लिखना है। ठीक है, जैसे मान लो नगर निगम के अध्यक्ष हैं तो नगर निगम अध्यक्ष महोदय ऐसे लिख सकते हो, या अध्यक्ष महोदय भी लिख सकते हो अगर आपको नहीं गिवन दे रखा है, सिर्फ दे रखा है कि ये शिकायती पत्र इस इस वाले डिपार्टमेंट में लिखना है, तो आप वहां पे अध्यक्ष महोदय लिख सकते हो। तो फर्स्ट नंबर पे तो आपको क्या लिखना है, वहां का पद लिखना है कि जिसको लिख रहे हो। मान लो अगर उसका आप, आपको उसका नाम पता है तो आप नाम लिख सकते हो, लेकिन नाम नहीं पता है क्योंकि जब आप किसी डिपार्टमेंट को लिख रहे हो तो आप किसी पर्टिकुलर पर्सन को नहीं लिख रहे हो, आप उस डिपार्टमेंट को लिखते हो। आपको ये नहीं लिखना है कि आपकी गली में सफाई नहीं हो रखी है तो आप जाके पर्टिकुलर उस बंदे का नाम लिखोगे, नहीं, आप उस कार्यालय को लिखते हो, पूरा के पूरे के पूरे कार्यालय को डेडिकेट करके लिखते हो कि भाई सबके लिए है ये। तो वहां पर हमें नाम नहीं लिखना होता है, उसके लिए आपको क्या लगाना पड़ेगा यहाँ पे, पद, जो भी पद है वो लिख देना। अगर आपको क्वेश्चन में अध्यक्ष मिल जाता है या कोई पद मिल जाता है तो आप वो लिख दीजिए, नहीं तो आप अध्यक्ष महोदय भी लिख सकते हो। नेक्स्ट आता है यहाँ पे जैसे स्कूल का नाम और अजमेर लिखा हुआ है, यहाँ पर आप स्कूल के नाम की जगह क्या लगाओगे, अब यहाँ पर आप जो विभाग है वो लिखोगे, जैसे विद्युत विभाग है तो आप विद्युत विभाग लिख दोगे, या फिर नगर निगम है तो आप नगर निगम लिख दोगे। जो भी विभाग दे रखा है जिसके बाद जिसको भी आप लिख रहे हो उसके लिए आप वो यहाँ पे लिख दोगे। लास्ट में यहाँ पर जैसे यहाँ पे अजमेर लिखा है वो भी आपको यहाँ पे क्या लिखना है, जिस भी शहर में आप रहते हो, क्योंकि विभाग तो हर जगह होते हैं, हर आप हर जगह जाओ, हर सिटी में जाओ, वहां पर आपको विभाग मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने शहर का नाम लिखना है। दूसरी चीज, अब यही चीज संपादक के लिए करते हैं। संपादक में भी क्या करना होगा, यहाँ पर आपको पद लिखना होगा, यहाँ पर स्कूल का नाम दे रखा है तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, उस न्यूज़पेपर जो संपादक है, किस न्यूज़पेपर को आप लिखने वाले हो उसका नाम आ जाएगा, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिटी आ जाएगा। सेम ऐसा ही शिकायती पत्र में भी लिखोगे, तो शिकायती पत्र में जिस जहाँ जग, जिस जगह पर शिकायत करो वहाँ लिखोगे, उस प्लेस, उस जहाँ लिख रहे हो शिकायती पत्र उसका जगह का नाम लिखोगे, और वही उसकी किस जगह पर किस शहर में है वो लिखोगे। ठीक है, तो फॉर्मेट यहाँ तक का तो आपको सबको समझ में आ गया कि इसको इस इस तरह से लिखना है। नेक्स्ट, अब बात करते हैं विषय। तो विषय में भी आपको क्या करना होगा, जैसे यहाँ पे विषय दे रखा है वैसे आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा कि भी किसके बारे में करना है, तो वहां से निकाल के आपको विषय लिखना होगा।
नेक्स्ट, यहाँ पे महोदय लिखा है तो आप भी महोदय लिख देंगे। महोदय लिखने के बाद फिर से इस बॉडी में आपको फिर से दो पार्ट में डिवाइड करना है। फर्स्ट में आप लिखोगे अपनी सारी शिकायत और सेकंड पैरा में आप लिखोगे कंक्लूजन कि आप क्या चाहते हो कि भाई हमारे जो, अगर आप सफाई से रिलेटेड कहना चाहते हो कि हमारी गली में सफाई नहीं रहती है तो पहले आप बताओगे कि सफाई सफाई नहीं है जिसकी वजह से मच्छर होते हैं, बीमारियां फैल रही हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स लिखोगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले में आप क्या लिखोगे, नेक्स्ट वाले में आप लिखोगे कि हाँ भाई अब क्या, अब आप, हम चाहते हैं कि आप जो हैं हमारी गली में सफाई करवाइए, नियत नियमित समय पर जमादार जो हैं वो आके यहाँ का मूल्यांकन करे, ये ये सारी चीज़ें आप उसमें ऐड करोगे, यानी आप क्या चाहते हो वो सेकंड पैरा में लिखोगे। नेक्स्ट उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आप यहाँ लिखेंगे, यहाँ पर यहाँ पर आप लिखेंगे धन्यवाद। धन्यवाद ये आप उसमें भी लिखेंगे, ठीक है, जब श्रीमान प्रधानाचार्य वाला लिखेंगे तब भी धन्यवाद। धन्यवाद के बाद क्या लिखना है, अब यहाँ पे हमने क्या लिखा था, यहाँ पे हमने नाम लिखा था, बच्चे का नाम लिखा था, है ना। फिर उसके बाद हमने उसकी क्लास लिखी थी, फिर हमने उसका रोल नंबर लिखा था, ये सारी चीज़ें लिखी थी। उसके बाद हमने यहाँ पे डेट भी लिखी थी, लास्ट में डेट भी लिखनी है, डेट भी लिखी थी। लेकिन अब अब क्या है, अब हम स्टूडेंट नहीं है, अब हम क्या है, अब हम एक समाज के व्यक्ति हैं। तो अब क्या करना होगा, अब हमको जो लिख रहा है बंदा उसका नाम लिखना होगा। तो कैसे लिखोगे, धन्यवाद लिखने के बाद आपका आज्ञाकारी शिष्य नहीं होगा, क्योंकि शिष्य थोड़ी हम, तो अब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, भवदीय लिखेंगे। क्या लिखेंगे, भवदीय। अगर गर्ल है तो भवदीया लिखेगी। नेक्स्ट क्या लिखोगे, नेक्स्ट आप लिखोगे उस व्यक्ति का नाम। उस व्यक्ति के नाम के बाद क्या लिखोगे, उस व्यक्ति के नाम के बाद आप किस जगह के हैं, आपका एड्रेस लिखोगे, क्योंकि जो जिसको आप पत्र लिख रहे हो, ठीक है, शिकायती पत्र लिख रहे हो, कार्यालय पत्र लिख रहे हो, या फिर आप संपादक को पत्र लिख रहे हो, तो जिसको भी लिख रहे हो उसको पता होना चाहिए कि पत्र आया कहाँ से है। जैसे एक प्रिंसिपल को पता कैसे चलेगा, उसकी बच्चे की क्लास उसके नाम से, उसके रोल नंबर से पता चलेगा, वैसे ही जो दूसरे डिपार्टमेंट के लोग हैं उनको कैसे पता चलेगा ये पत्र कहाँ से आया। देखो प्रैक्टिकल होके सोचो ना कि हम कोई चीज रट नहीं रहे हैं, हमने एक ही फॉर्मेट लिया, अब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पत्र में हम उसी के अकॉर्डिंग उसकी इंफॉर्मेशन डालेंगे, है ना, और उसी के आधार पर हम शब्दों का चयन भी कर रहे हैं। यहाँ हम शिष्य ना लिख के क्या लिख रहे हैं, भवदीय लिख रहे हैं। भवदीय मतलब आपके। अब यहाँ पे क्या करना है, नाम लिख दिया, नाम लिखने के बाद आपको यहाँ पे एड्रेस लिखना है, और एड्रेस लिखने के लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा एक फॉर्मेट अपने साथ बना लो ताकि जब भी आप एड्रेस लिखो तो इस तरीके से लिखना। क्या करना, सबसे पहले आप अपना हाउस नंबर लिख सकते हो। मैं एड्रेस के लिए यहाँ पर लिख रही हूँ, ठीक है। एड्रेस में सबसे पहले आप क्या लिखोगे, आपका हाउस नंबर है या आपका प्लॉट नंबर है या आपका सेक्टर है, जो भी है आप वो यहाँ पे लिख दो। जैसे 321 लिख दिया, उसके बाद कॉमा लगा दो। नेक्स्ट आप उस जगह का नाम लिखो जिसमें आप रहते हो। मान लो आप गली नंबर एक में रहते हो तो लिख दो गली नंबर एक।
ठीक है, या आपकी कॉलोनी का नाम है तो वो लिख दो, या फिर कोई और लैंडमार्क है तो वो लिख दो, या सेक्टर है उसमें भी आपके अलग अलग ब्लॉक हैं तो वो लिख दो, जो भी आपको लिखना है वो लिख दो। नेक्स्ट नेक्स्ट में आप अपना जगह का नाम, जैसे आप एक जगह में, जैसे आप अजमेर में रहते हो लेकिन अजमेर में भी बहुत जगह हैं, अलग अलग जगह हैं, तो उसके लिए आप क्या लिखते हो भाई, वैशाली नगर, जैसे यहाँ पे एक वैशाली नगर है, वैशाली नगर, और उसके बाद मैंने क्या लिखा, अजमेर। तो पढ़ने वाले को समझ में आएगा, अच्छा 321 में गली नंबर एक में जो मकान है 321, वहां के वैशाली नगर अजमेर में, तो पढ़ने वाले को समझ में आ जाएगा। और अगर आप इस तरह से लिखोगे, अजमेर लिख दोगे और ये सिर्फ आगे की इन्फॉर्मेशन लिख दोगे या वैशाली नगर अजमेर लिख दोगे, तो सामने वाले को कैसे समझ में आएगा कि वैशाली नगर में कौन, कहाँ से। तो इसीलिए आप ध्यान रखना कि जब आप एड्रेस लिखो तो इस तरीके से लिखना। और एक चीज़ और ध्यान रखना कि एड्रेस जो है वो छोटे से बड़े के रूप में जाता है, मतलब पहले आप कहाँ रहते हो, आपका मकान नंबर, फिर वो मकान कहाँ है, गली में, तो गली, फिर गली कहाँ है, कॉलोनी में, तो कॉलोनी, फिर कॉलोनी कहाँ है, जो भी जगह है सिटी, वो लिखो, फिर कंप्लीट कहाँ पर है भाई, अजमेर में है, वो लिखो। तो छोटे से स्टार्ट करो, उस तरह से अगर आप अपना एड्रेस लिखोगे तो ये ज़्यादा समझ में आ जाएगा। अब ये क्या करना है, अब आप नॉर्मल भी अगर आप किसी को एड्रेस बताओ या कभी किसी चीज़ में अपना एड्रेस फिल करना है, कुछ ऑनलाइन आप मंगवा रहे हो, तो वहाँ पे आप एड्रेस इसी तरीके से लिखो कि पहले आप अपना हाउस नंबर लिखो, उसके बाद आप किस जगह पर है, किस गली में है, किस सेक्टर में हो वो लिखो, फिर उसके बाद आपकी कॉलोनी लिखो, फिर आगे की चीज़ें जो है वो फिल करो। ठीक है, तो ये हो गया हमारा एड्रेस। एड्रेस के बाद आपको लास्ट में क्या लिखना है, डेट लिखना है। ये डेट हम क्यों लिख रहे हैं, डेट हम इसलिए लिख रहे हैं कि हम बता रहे हैं कि ये पत्र जो है किस दिन आया है। हो सकता है आपका पत्र जो है पढ़ने वाले के पास पाँच छः दिन के बाद आया है, तो वो डेट देख के समझ जाएगा कि हाँ इस डेट को आया हुआ है, मतलब आए हुए बहुत टाइम हो गया है, हमने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया है। तो डेट ज़रूर मेंशन करनी है और वो डेट आपको यहाँ लिखनी है। ठीक है, तो सारे जितने भी औपचारिक पत्र थे उन सभी का फॉर्मेट आपको समझ में आ गया। अनौपचारिक पत्र को हम अनौपचारिक के टाइम पे बात करेंगे। अभी हम क्या करते हैं, औपचारिक पत्र के ही कुछ जो हैं पार्ट्स देख लेते हैं कि किस तरह से हमको लिखना है और किस किस तरह के आपके आ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं प्रार्थना पत्र। प्रार्थना पत्र में पहला पत्र क्या दे रखा है, प्रधानाचार्य को पुस्तकालय नवीनतम विषयों से संबंधित पुस्तकें और पत्रिकाएं मंगवाने के लिए क्या लिखना है आपको, एक निवेदन पत्र लिखना है। तो निवेदन देख के कंफ्यूज मत हो जाना, सिंपल हम क्या बोल रहे हैं, कुछ चीज के लिए हम निवेदन कर रहे हैं, तो निवेदन पत्र भी कहाँ आएगा, आपके प्रार्थना पत्र में। तो प्रधानाचार्य को लिख रहे हैं तो वहां से हमको समझ में आ ही रहा है कैसे लिखेंगे। सेवा में प्रधानाचार्य महोदय या श्रीमान प्रधानाचार्य जी भी लिख सकते हो, दोनों ठीक हैं, कॉमा लगा देना इधर। जनता इंटर कॉलेज, ये आपको नाम अगर गिवन है तो आप लिखो, नहीं है तो खुद के मन से कुछ कुछ बना दो। यहाँ कॉलेज है तो आप स्कूल भी लिख सकते हो। रामपुर जो जगह है उसका नाम लिख के आप पूर्ण विराम लगा दो।
नेक्स्ट, अब देखो ये चीज़ मैंने यहाँ नहीं लगाई है, लगाई है, ये दोनों ही ठीक है। ऐसा नहीं है कि लगाओगे तो मार्क्स कट जाएंगे, नहीं लगाओगे तो मार्क्स कट जाएंगे, लगाओगे तो भी ठीक है, लेकिन सेफर साइड के लिए आप लगा लेना, ठीक है। नेक्स्ट विषय, विषय में क्या है, आपको विषय लिखना है। तो विषय आपने कहाँ से देखा है, विषय आपको देखना है कि अच्छा हाँ, प्रधानाचार्य को पुस्तकालय नवीनतम विषयों से संबंधित पुस्तकें और पत्रिकाएं मंगाने के लिए। हमको क्या पता चला इससे कि आ, क्या करना है, हमको पुस्तकें और पत्रिकाएं मंगवानी है। तो आप लिख देंगे पुस्तकें और पत्रिकाएं मंगवाने हेतु प्रार्थना पत्र या उपलब्ध करवाने हेतु प्रार्थना पत्र, ठीक है। तो ये विषय लिख दिया हमने। अब बात करते हैं हम आगे। आगे सबसे पहले आपको क्या लिखना है, महोदय। महोदय के जस्ट बाद आपको यहाँ से ही शुरू करना है। हम यहाँ से शुरू करते थे पहले, यहाँ से, लेकिन अब आपको न्यू फॉर्मेट के अकॉर्डिंग सारी चीजें एक सीरीज में लिखनी है, ठीक है। तो आप यहीं से ही स्टार्ट करिएगा। सविनय निवेदन है कि हमारे विद्यालय के पुस्तकालय में अधिकांश पुस्तकें कई वर्ष पुरानी हैं। अब इसके अंदर आप क्या लिख रहे हो, इसके अंदर आपको जो जो समझ में आ रहा है वो लिख सकते हो, लेकिन खिचड़ी नहीं करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि भर भर के लिखना है, अरे हमारे पास तो ये बुक है और हमको ये वाली बुक चाहिए, आप ये वाली बुक ला दो, ये ला दो, वो ला दो। नहीं, हम सिंपल एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज में बताना चाहते हैं कि भाई पुस्तकालय में पुस्तकें नहीं है तो आप पुस्तकें और पत्रिकाएं मंगा दो। आप सिर्फ और सिर्फ क्या बता सकते हो उस पुस्तकों के मतलब कौन कौन सी कैटेगरी की आपको पुस्तकें चाहिए वो आप लिख सकते हो। बाकी आपको कौन सी पुस्तक चाहिए, फला पुस्तक चाहिए, ये पुस्तक चाहिए, इन सभी को अगर आप डिटेल में ना लिखो तो अच्छा है। सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट आपको बताना है सामने वाले को बस, क्योंकि पत्र कोई ऐसे स्टोरी नहीं है कि कोई बैठ के आपका पत्र बैठ के पढ़ेगा। आपको टू द पॉइंट बात करनी है और टू द पॉइंट के साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि मेरी बात सामने वाले को पूरी पूरी समझ में भी आनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि टू द पॉइंट बात करनी है तो आप कटी कटू आदि बतूरी बातें करके सामने वाले को अपनी बात समझाना चाहें तो वो समझ नहीं पाएगा, क्योंकि उसको समझ में नहीं आएगा कि पत्र क्या है, वो उठा साइड में रख देगा, पता नहीं क्या लिखा है, समझ में नहीं आ रहा है। अगर समझ में आ जाएगा तो उन पर एक्शन भी लिया जाएगा, और अगर समझ में ही नहीं आएगा तो फिर उसका कोई मतलब नहीं है। तो क्या कह रहे हैं कि सविनय निवेदन है कि हमारे विद्यालय में हमारे विद्यालय के पुस्तकालय में अधिकांश पुस्तकें जो हैं वो कई वर्ष पुरानी हैं। इंटरनेट और कंप्यूटर आदि नवीन विषय से संबंधित पुस्तकें बहुत ही कम है। साथ ही प्रतियोगी परीक्षाओं और समसामयिक विषय, समसामयिक मतलब क्या होता है कि और जो अदर सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे मान लो जनरल नॉलेज की कुछ किताबें हैं या कोई इमोशनल कोट्स हैं उनके लिए, इस तरह की अलग अलग किताबों को हम क्या कहते हैं, समसामयिक। तो मतलब और विषयों से रिलेटेड और भी जितने भी हैं उन किताबों से संबंधित जो है वो हमारे पास पुस्तकालय में पत्रिकाएं उपलब्ध नहीं हैं। विशेषकर हिंदी में तकनीकी पुस्तकों की कमी है। पुस्तकालय प्रभारी नई पुस्तकें कब आएंगी इसके बारे में जानकारी नहीं दे पा रहे हैं। आशा है, अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे आपने पूरी पूरी अपनी बात बोली कि आपको क्या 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 चाहिए, वो सारी चीजें बोल दी। अब आप क्या कह रहे हो, सामने वाले को बोल रहे हो रिक्वेस्ट के फॉर्म में कि भाई मैं चाहता हूँ कि ऐसे ऐसे हो जाए और मुझे उम्मीद है कि आप ये सब चीज़ें करेंगे। तो पत्र कभी भी हार्श लैंग्वेज में नहीं होना चाहिए, नहीं तो सामने वाला बोलेगा क्या ऑर्डर चला रहा है, हटाओ उसका पत्र, करना ही नहीं है। और अगर आप अपनी भाषा को अच्छा रखोगे तो सामने वाले को समझ में आएगा, अच्छा ये बहुत अच्छे से बोल रहा है, विनम्र होके बोल रहा है। आशा है आप हमारी इस प्रार्थना को स्वीकार कर विद्यालय प्रभारी को नवीनतम पुस्तकें और पत्रिकाओं को मंगवाने के लिए निर्देश देंगे। आपकी इस कृपा के लिए हम सदैव आपके आभारी रहेंगे। धन्यवाद। धन्यवाद आपको यहाँ लिखना है, पूर्ण विराम। अब नेक्स्ट क्या करना है, ये तो भाई पेपर थोड़ा छोटा है हमारे पास, तो हम इसको पार्ट्स में डिवाइड करें, लेकिन आपको तो एक साथ एक सीरीज में ही इसको लिखना है। आपका आज्ञाकारी शिष्य, उसमें आप अपना नाम लिख सकते हो। अगर आप अपना नाम नहीं लिखना चाहते हो तो क ख ग ए बी सी कुछ भी लिख सकते हो। कक्षा दस ग अनुक्रमांक मतलब रोल नंबर होता है, रोल नंबर लिखना है। नेक्स्ट आपको क्या लिखनी है, दिनांक। दिनांक के लिए भी आप एक फॉर्मेट फिक्स कर लो कि दिनांक मुझे इस तरीके से लिखनी है, क्योंकि कई बार हम दिनांक बहुत अलग-अलग तरीके से लिखते हैं। हम कैसे लिख देते हैं, 22 2019 ऐसे करके कुछ कुछ समथिंग लिख देते हैं, या 22 फिर जुलाई करके लिखते हैं। तो आप क्या करेंगे, आपको हमेशा एक फॉर्मेट रखना है, तो ये वाला फॉर्मेट सही है। आप इस तरह से लिखना 22, उसके बाद लिखो जुलाई, क्योंकि आप जुलाई की 22 कह रहे हो तो जुलाई, उसके बाद कॉमा लगाओ, देन आप अपना ईयर लिखो कि 2022 है, 23 है, जो भी है आप उसको लिखो। तो दिनांक लिख के इस तरह से आप फॉर्मेट लिखना, ये ज़्यादा सही है। यूं यूं करके मत लिख देना, यूं करके यूं करके, ठीक है, इस तरह से मत लिखना, ठीक है। ये फॉर्मेट थोड़ा सा अच्छा नहीं होता है। आप इस तरीके से एक फॉर्मेट ध्यान रखो, जैसे आप एड्रेस के लिए भी एक फॉर्मेट अपने माइंड में फिक्स रख लो कि ये इस तरह से एड्रेस हमको लिखना है। एड्रेस पे चाहे कुछ भी लिखो, लेकिन फॉर्मेट आपका एक होना चाहिए जिससे आपको क्या होगा, कंफ्यूज नहीं होगे आप, हर बार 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 नया नया चीज़ नहीं ट्राई करोगे। तो दिनांक आप इस तरह से लिखना, एड्रेस मैंने आपको बता दिया, आप उस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। तो ये था प्रार्थना पत्र। अब नेक्स्ट पत्र देखते हैं। नेक्स्ट है कार्यालय पत्र। कार्यालय मतलब ऑफिस से रिलेटेड पत्र है। क्या दे रखा है, बस में यात्रा करते हुए आपका एक बैग छूट गया था जिसमें जरूरी कागज और रुपए थे। उसे बस कंडक्टर ने आपके घर आकर लौटा दिया। उसकी प्रशंसा करते हुए परिवहन निगम के अध्यक्ष को पत्र लिखिए। परिवहन निगम को लिख रहे हो, यानी कि आप किसी डिपार्टमेंट को पत्र लिख रहे हो, तो ये भी क्या है, एक ऑफिशियल पत्र है। अब आपको लग रहा है कि प्रशंसा है तो इसमें हमको क्या करना चाहिए, बधाई पत्र है वैसा हमको रिलेटिव्स वाला लिखना चाहिए, लेकिन नहीं, क्योंकि परिवहन निगम वाले हमारे रिश्तेदार नहीं है ना, तो हम इसमें क्या कर रहे हैं, किसी को प्रशंसा करते हुए पत्र लिख रहे हैं। तो आपको क्वेश्चन पढ़ के खुद को समझना होगा कि इसमें कौन सा है, ये औपचारिक है या अनौपचारिक है। औपचारिक है तो फिर बस पता ही है कि फॉर्मेट किस तरह से होगा, बस हमारा क्या होगा, चीज़ों का चेंज होता जाएगा। सबसे पहले हम सेवा में लिखेंगे, यहाँ अब से पहले हम प्रधानाचार्य लिखते थे, अब नहीं लिखेंगे। अब क्या लिखेंगे हम, कौन से अध्यक्ष हैं, तो आप यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अध्यक्ष महोदय भी लिख सकते हो और परिवहन निगम अध्यक्ष भी लिख सकते हो, दोनों ही ठीक है। ठीक है, उसके बाद हिमाचल राज्य परिवहन निगम कहाँ का है भाई, जो परिवहन निगम है वो है कहाँ का, तो हिमालय, हिमाचल राज्य का है। देन आप कहाँ, कौन सा, शिमला, तो शिमला के बारे में। उसके बाद आपको एक लाइन छोड़नी है। जैसे ही आप ये सारी चीजें फिल करेंगे आपको एक लाइन छोड़नी है, लाइन छोड़ के आपको अपना विषय लिखना है। विषय क्या है भाई, बैग छूट गया है, कहाँ, बस में, तो बस में छूटे बैग का वापस मिलना। ठीक है, बस में छूटे बैग का वापस मिलना, इससे हमको समझ में आ रहा है कि पत्र किसके बारे में है। आगे बात करते हैं, क्या है महोदय, कल दिनांक बीस, चौबीस अप्रैल 2019 को मैंने चंडीगढ़ से कार्य समाप्ति कर शिमला के लिए चंडीगढ़ बस स्टैंड से वातानुकूल, वातानुकूलित यानी कि एयर कंडीशनिंग बस पकड़ी थी। सफर पूर्ण हो जाने के बाद मैं बस से उतरकर शिमला चला गया। मेरी खुशी की उस समय कोई सीमा नहीं ना रही जब तीन घंटे के बाद बस के कंडक्टर कौन थे, श्री रामकृष्ण शर्मा, मेरे घर का पता पूछते हुए मेरे बैग के साथ मेरे घर पहुंच गए। इस बैग में मेरी बहुत सारी बहुत ज़रूरी कागज और कुछ रुपए और भारत सरकार द्वारा जारी आधार कार्ड था। अब देखो भाई, ये जारी आधार कार्ड ये चाहो तो आप लिखो, नहीं चाहो तो ना भी लिख सकते हो। ये इसमें इन्होंने क्या किया कि एक आधार कार्ड डाल के जिसको आप पत्र लिख रहे हो उसको ये इंपॉर्टेंस दिखा दी कि भाई जो कागज़ थे वो सच में बहुत ज़्यादा थे ज़रूरी, क्योंकि पैसे तो चलो ठीक है खो गए कोई बात नहीं, लेकिन ये जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं इनको हमको बनवाने में सारी चीज़ें करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। किसी किसी की मार्कशीट्स होती हैं या बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो वो डॉक्यूमेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं उस टाइम पे। पैसे और डॉक्यूमेंट्स में डॉक्यूमेंट्स हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि वो ही हमारी कमाई होती है, उनके जरिए हम फिर से कमा लेंगे कुछ, लेकिन पैसों से क्या कर सकते हैं। तो उन्होंने ये चीज़ डाल दी। अभी आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं भी चलेगा, कोई बात नहीं। उसी पर लिखे हुए पते के पते के कारण उन्होंने क्या किया, कंडक्टर, अब ये भी सोचो ना कि अब आप जो कंडक्टर है वो कैसे पहुंचा होगा, तो लेटर जो पढ़ रहा होगा अगर वो देखेगा कि बस में बैग छूट गया था उसके वापस मिल जाने पर है, तो सामने वाले को क्या लगेगा, बैग छूट गया तो मिला कैसे होगा, क्वेश्चन आया होगा ना, मिला कैसे होगा। तो इसीलिए पत्र में आपको क्या करना है कि सामने वाले के मन में कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं जो भी हम विषय लिख रहे हैं, तो उसके लिए आपको खुद को ही आंसर प्रिपेयर करना है। यानी जब आप पत्र लिख रहे हो तो अपने आप को समझ के पत्र लिखो कि मैं हूं जिसको पत्र मिलने वाला है। तो अगर आपको पत्र मिलने वाला है किसी टॉपिक पे तो आपके अंदर क्या-क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, वही चीजें सोचकर आपको पत्र लिखना चाहिए। ठीक है, तो क्या है भाई, उसी पर लिखे पत्र से कंडक्टर जो श्री रामकृष्ण शर्मा जो हैं वो मेरे घर का पता ढूंढने में सफल हुए और मुझे कंडक्टर का ये व्यवहार जो है बहुत ही सराहनीय और क्या लगा, प्रशंसनीय लगा। ये आपने सारी बात कह दी। अब आप क्या चाहते हो, कंक्लूजन। मैं चाहता हूं कि इस तरह के ईमानदार कर्मचारियों को पुरस्कृत किया जाना चाहिए जिससे दूसरे कर्मचारी भी ईमानदारी का पाठ सीख सके।
मैं कंडक्टर श्री रामकृष्ण शर्मा का फिर से आभार व्यक्त करता हूँ। तो ये क्या कर रहे हो आप, एक कार्यालय को लिख रहे हो। अब यही कार्यालय में आप किसी और चीज़ के बारे में लिख रहे हो, आपको जैसे मान लो कोई इन्फॉर्मेशन दिलवानी है कि हमारे यहाँ पर ये ये चीज़ चल रही है और आपको ये हम कहना चाहते हैं, या ऑफिस से रिलेटेड अगर आपके और एम्प्लॉयज़ हैं उनको आप अगर आप लेटर लिखना चाहते हो और बताना चाहते हो कि हमारा ऑफिस जो है अब यहाँ से इस जगह पर शिफ्ट हो गया है, अपने क्लाइंट्स को लिखना चाहते हो, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर इस तरीके से इस फॉर्मेट में लिखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अब धन्यवाद लिखने के बाद आपको क्या लिखना है, भवदीय लिखना है। उसके बाद आपको नाम लिखना है, नाम के बाद आपको कॉलोनी और जो भी सेक्टर फैक्टर है वो लिखना है। उसके बाद शिमला लिख के अपनी दिनांक लिख के इस पत्र को समाप्त करना है। सिंपल। एक और देख लेते हैं। नेक्स्ट आता है शिकायती पत्र। शिकायत, जब आपको किसी की चीज की शिकायत करनी है, शिकायती पत्र, उसको कैसे लिखना है। आप आपके नाम से प्रेषित एक हजार रुपए के मनी ऑर्डर की प्राप्ति न होने का शिकायती पत्र अधीक्षक पोस्ट ऑफिस को लिखिए। आपको पोस्ट ऑफिस को लिखना है, मनी ऑर्डर भेजा गया था लेकिन आपको नहीं मिला है, तो उसके लिए आपको शिकायत लिखना है। तो शिकायती पत्र सोचेंगे, अच्छा शिकायती पत्र फॉर्मेट कैसे लिखना है, तो बस एक फॉर्मेट ध्यान रखो, जो आप प्रधानाचार्य सेवा में जो शुरू से बचपन से आप लिखते हुए आ रहे हो, बस उनमें चीजें फिल करने में आपको चेंजेस करने हैं। ठीक है, तो सबसे पहले सेवा में किसको दे रहे हैं, अधीक्षक को दे रहे हैं। पहले प्रधानाचार्य को दे रहे थे, अब अधीक्षक को दे रहे हैं। क्या है, डाकघर है, मुख्य डाकघर, तो आप वो लिख सकते हो। पोस्ट ऑफिस भी लिख सकते हो, वो भी सही रहेगा। बरेली किस जगह का है वो आपको लिखना है, अगर गिवन है तो लिख दीजिए, नहीं है तो आप अपने मन से लिख सकते हो। विषय क्या है भाई, मनी ऑर्डर की प्राप्ति नहीं होने पर कार्यवाही हेतु पत्र। ठीक है, या आप कार्यवाही की जगह शिकायती पत्र भी लिख सकते हो। महोदय, मैं बरेली का रहने वाला हूँ, मेरे घर में मेरे, मेरे घर से मेरे पिताजी ने, अब आप ये सोचो कि जब आप मनी ऑर्डर भेज रहे हो, क्योंकि जो बॉडी है वो भी आपको सोच के लिखनी है कि इसमें लिखना क्या है, तो सबसे पहले आप अपने सब्जेक्ट पे ध्यान रखो कि मेरा सब्जेक्ट क्या है, कि मेरा सब्जेक्ट ये है और मुझे किस चीज़ के बारे में बताना है कि मेरा जो मनी ऑर्डर है वो नहीं आया है। तो जब आप लिखोगे पोस्ट ऑफिस वालों को तो उनको क्या क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी। जब आप बोलोगे कि मुझे मनी ऑर्डर नहीं मिला, या कोई आपको आके बोलेगा कि मुझे मनी ऑर्डर नहीं मिला है, तो आप क्या सोचोगे कि आपके मन में क्या क्या क्वेश्चन आएंगे कि मनी ऑर्डर कब भेजा था, ठीक है, और एड्रेस क्या था, उस मनी ऑर्डर का वो जो रिसिप्ट नंबर है वो क्या था, और कब भेजा था, कितने का था मनी ऑर्डर, ये सारी चीज़ें आपके मन में आएंगी। तो वही चीज़ें सोच के आपको अपने पत्र में लिखना है। तो क्या लिखेंगे, मैं बरेली का रहने वाला हूँ, मेरे घर से मेरे पिताजी ने दिनांक दिस दिस को हज़ार रुपये का मनी ऑर्डर, रसीद संख्या जो है वो आप लिख देंगे, किया था, परंतु अभी तक ये मनी ऑर्डर मुझे प्राप्त नहीं हुआ है। इस विषय पर मैंने अपने क्षेत्र के पोस्ट ऑफिस के स्टाफ से संपर्क किया, परंतु उनका कहना है कि उनको इसकी कोई जानकारी नहीं है। हमारा परिवार बहुत ही गरीब है और पिताजी दिहाड़ी की मजदूरी मेहनत करके मुझे पैसे भेजते हैं। आपसे निवेदन है कि इस दिशा में कुछ ठोस कदम उठाएं और जल्द से जल्द मुझे मनी ऑर्डर वाले पैसे दिलवाएं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप मेरी इस समस्या का समाधान देते हो, इस समस्या पर ध्यान देते हुए उचित कार्यवाही करेंगे। मैं सदैव आपका आभारी रहूंगा।
ठीक है, तो पहले में हमने अपनी सारी चीज़ें बताई, दूसरे में हमने उसका कंक्लूजन निकाला। आपको क्या करना है, आपको क्वेश्चन देखना है, उस क्वेश्चन को देख के सोचना है कि इसके लिए क्या चाहिए, और उसके लिए सबसे बेस्ट तरीका है जो भी आपको चीज़ मिला हुआ है, जो भी क्वेश्चन मिला हुआ है, उसको जब आप लिख रहे हो किसी को तो पहले खुद से अज्यूम कर लो कि अगर इस जगह मैं हूँ और मुझे कोई ये इसी टॉपिक पे अगर पत्र लिखने को देगा, मतलब मुझे पत्र भेजेगा, तो मुझे क्या-क्या चाहिए उसके लिए, कि मुझे क्या-क्या पता होना चाहिए पत्र में कि भाई कब लिया था, क्या किया था, किस चीज़ के बारे में है, तो वही चीज़ें सोच के आपको अपने पत्र में लिखना है। ठीक है, तो नेक्स्ट आगे इसका एंडिंग कैसे करते हैं, धन्यवाद लिख के, भवदीय, नाम लिखो, कहाँ, सेक्टर फैक्टर जो भी है, नगर लिख के, बरेली लिख के, लास्ट में दिनांक लिख के आप अपने पत्र की समाप्ति करोगे। तो क्या हुआ, अब से पहले आपके फॉर्मेट से रिलेटेड बहुत सारे कंफ्यूजन होंगे, लेकिन अब दूर हो गए। संपादक होगा तो संपादक के लिए भी क्या करना है, यहाँ पर आपको संपादक है तो यहाँ पे संपादक लिख सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे जो भी न्यूज़पेपर है उसका नाम लिख देंगे, जिस भी न्यूज़पेपर को आप संपादित करते लिख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे कौन से न्यूज़पेपर, कौन सा विभाग, भाई जैसे राजस्थान पत्रिका है तो राजस्थान पत्रिका बहुत जगह पे होती है, तो आप जो भी है उस जगह का नाम लिख देंगे। विषय में आप लिखेंगे कि भाई किस बारे में आप लिख रहे हैं संपादक को, वो बाकी सारी चीज़ें तो सेम सेम है। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने पत्र को लिखेंगे। ओके, तो ये हो गया हमारा शिकायती पत्र। अब बात करते हैं हमारे कौन से पत्र, अनौपचारिक पत्र। अनौपचारिक पत्र क्या होते हैं पहले उसको समझ लेते हैं, फिर हम उसको देखेंगे। देखो अनौपचारिक पत्र क्या है उसका पहले फॉर्मेट देख लो। अनौपचारिक पत्र में सबसे पहले आपको क्या लिखना होता है, सबसे पहले जहां से मतलब जो भेज रहा है प्रेषक, यानी जो भेज रहा है उसका लिखना होता है हमको एड्रेस, तो प्रेषक पता लिखना है। ठीक है, दो लाइनों में आपका उसका पता आ जाएगा। उसके बाद आपको लिखना है कि कौन है वो, जैसे आप अपनी माताजी को लिख रहे हो, अपने पिताजी को लिख रहे हो, अपने दोस्त को लिख रहे हो, अपने चाचा जी को लिख रहे हो, जिस किसी को भी लिख रहे हो, तो आप यहाँ पे लिखेंगे आदरणीय माताजी या पिताजी। ठीक है, माताजी पिताजी जो भी हैं उनके लिए आप लिखेंगे। उसके बाद आप उनको क्या बोलोगे, कुछ नमस्ते नमस्ते टाइप लिखोगे ना, तो उसके लिए क्या लिखोगे, सादर चरण स्पर्श या सादर प्रणाम, जो भी आप लिखेंगे। देन आप अपना पत्र शुरू कर देंगे। तो सबसे पहले प्रेक्षक पता आएगा, उसके बाद आप इसमें इस तरह से दो चीज़ें आप अपने उसके सैल्यूटेशन के लिए लिखेंगे, देन आप अपना पत्र लिखेंगे। इसमें भी आपको क्या करना है, दो पार्ट्स में डिवाइड करना है। पहले में आपको सारी चीज़ें बतानी है, लास्ट में आप क्या बताओगे कि मैं चाहता हूँ कि आप ऐसे हो, ठीक रहो, या कोई चीज़ आपको मंगवानी है वो आप लास्ट में अपना प्यार व्यार दिखा रहे हो कि छोटों को प्यार, वो सारी चीज़ें आप सेकंड पैरा में लिखोगे। ठीक है, नेक्स्ट लास्ट में जैसे हम यहाँ पे आपका आज्ञाकारी और ये सारी चीज़ें लिखते हैं, आप यहाँ पे क्या लिखोगे, आपका पुत्र, आपकी पुत्री, आपका प्यारा पुत्र, जो भी आप लिखना चाहते हैं वो, फिर अपना नाम लिखेंगे और उसके बाद दिनांक लिख के इसको एंड करेंगे। तो ये फॉर्मेट बहुत सिंपल सा होता है, इसको आपको इस तरीके से लिखना है। प्रेक्षक का पता पहले पहले लिखना है, क्यों? क्योंकि जैसे ही लेटर खुलेगा, आप जो, अब इसको प्रैक्टिकली सोचो कि जब लेटर किसी को आप भेज रहे हो तो बाहर के एनवलप पे तो क्या लगा होता है कि उसका एड्रेस लिखा होता है, तो जिसको भेज रहे हैं वो उसके एड्रेस पे वहाँ पे चला जाता है। तो यानी जिसको भेज रहे हैं उसका एड्रेस यहाँ पे नहीं लिखना है, वो ऑटोमेटिकली बाहर लिखा हुआ होगा, वहाँ से ही पोस्टमैन उस तभी तो जाके उसको देगा, तो वो एड्रेस ऑटोमेटिकली पहले से ही लिखा होगा। प्रेक्षक का पता जैसे ही वो लेटर खोलेगा तो लेटर खुलते ही जिसको मिला है वो सबसे पहले क्या देखेगा, भाई लेटर आया कहाँ से है ना, वही देखेगा ना। तो वही चीज़ आपको प्रैक्टिकली होकर सोचना है कि हो एग्जैक्टली करना कैसे है। हम इस चीज़ को रट लेते हैं और कई बार फिर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इस चीज़ को समझो कि प्रेषक पता लिखना है यानी किसने भेजा है वो, क्योंकि पढ़ने वाला सबसे पहले देखेगा कि पत्र किसने भेजा है, उसके बाद वो आगे का देखेगा कि किसके बारे में भेजा है, देन आगे आगे बात की जाती है। ठीक है, बढ़े आगे। <clears throat> तो सबसे पहले देखते हैं इसका एक, एक ही मैंने लिया है, उसी को ही समझेंगे। अनौपचारिक पत्र कि अपने पिताजी को आपको क्या लिखना है, एक पत्र लिखना है तथा उसमें मासिक जेब खर्च बढ़ाने की मांग करनी है। आपके पापा को आप क्या लिख रहे हो, जैसे आपने लिखा है कि पत्र में पैसे बढ़ाने हैं तो पैसे देने हैं, तो पापा के मन में क्वेश्चन आएंगे कि भाई क्यों चाहिए, तो क्यों चाहिए भाई, मेरे को कुछ प्रोजेक्ट बनाना है उसके लिए चाहिए, या एक्स्ट्रा मुझे कोई करिकुलम करना है, या मुझे एक्स्ट्रा ट्यूशन क्लासेस लेनी है, या मुझे कोई बुक लेनी है। तो किसी भी कारण से आपको लेनी है वो आपको कारण उसमें डालना पड़ेगा, तभी पापा सोचेंगे अच्छा हाँ इसको ये चीज़ चाहिए, और उस चीज़ को समझ के वो बोलेंगे चलो ठीक है पैसे भेजूंगा। तो आपको ये सारी चीज़ें उस पत्र के अंदर ऐड करनी। तो जैसे ही आप सब्जेक्ट देखोगे उसके अकॉर्डिंग आप अपना अपना सोच लेना कि मुझे लिखना क्या है कंटेंट। सबसे पहले विष्णु गार्डन भोपाल कहाँ से आया है वो लिख रहे हैं आप, दिनांक नाम लिख देंगे, दिनांक सॉरी दिनांक आप लिख देंगे। अब दिनांक आप चाहें तो यहाँ भी लिख सकते हैं, आप चाहें तो पत्र के एंड में भी लिख सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले पूज्य पिताजी सादर चरण स्पर्श ये लिखते ही आप अपने पत्र पर स्विच करेंगे। आप सब सकुशल होंगे। सबसे पहले हालचाल ही पूछा जाता है, जो कि हम व्यक्ति जो औपचारिक पत्र थे उनमें हालचाल नहीं पूछते, सीधा पॉइंट टू पॉइंट बात करते थे। ठीक है, यहाँ पे हम थोड़े हालचाल पूछेंगे क्योंकि घर वाले हैं, ऐसे सीधा पत्र थोड़ी लिखोगे कि हाँ भाई बताओ मेरे को ये चाहिए, मेरे को ये भेज देना। सबसे पहले आप बताओगे अपने बारे में, थोड़ा सा कुछ बताओगे, पहले वाला जो पत्र है उसके रिप्लाई के बारे में अगर आप चाहो तो उसे उसके बारे में बता सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप करोगे, उसके बाद आप अपने पत्र पर आओगे कि हम क्या चाहते हैं, ना। आप सब सकुशल हैं, इसके लिए मैं परमात्मा से सदैव प्रार्थी हूँ। आपके पत्र की प्रतीक्षा करके मैं ये पत्र लिख रहा हूँ। आपको ये ज्ञात हो कि मेरी परीक्षा आगामी माह की पंद्रहवीं तारीख से आरंभ होने वाली है। इसके लिए मैंने जी जान से अध्ययन आरंभ कर दिया है। कुछ पुस्तकें, कॉपियां और कुछ परीक्षा उपयोगी आवश्यकताएं आ गई हैं। इसके लिए मुझे पाँच सौ रुपये और अधिक चाहिए। ऐसा इसलिए कि परीक्षा खर्च के साथ साथ आवागमन और संपर्क हेतु भी पैसे खर्च होंगे। ठीक है, आपने सारी बातें अपनी बता दी। अतएव आप पाँच सौ रुपये बढ़ाकर भेजने की कृपा करें।
अन्यथा परीक्षा की तैयारी अधूरी रह जाएगी। माताजी को सादर चरण स्पर्श और दिव्या को शुभ आशीर्वाद। तो दिव्या उसकी छोटी छोटी बहन बहन होगी, उसको वो क्या कह रहा है, आज शुभ आशीर्वाद दे रहा है, यानी वो बड़ा है तो वो उसे आशीर्वाद दे रहा है। आपका आज्ञाकारी पुत्र प्रभाकर, तो बस सीधा अपना नाम लिखना है। अब आप वो जो दिनांक है वो आप यहाँ भी लिख सकते हो तो भी ठीक है, उधर लिखोगे तो भी ठीक है, यहाँ लिखोगे तो भी ठीक है, दोनों से करेक्ट है, ठीक है। तो इस तरह से आपको अनौपचारिक पत्र लिखना होता है। Exam में आपको दोनों ऑप्शंस मिलेंगे, एक अनौपचारिक भी मिलेगा, एक औपचारिक भी मिलेगा। बट मैं आपको बोलूँगी कि आप जो है औपचारिक, अगर आपको दिखता है कि सब्जेक्ट में जो दे रखा है मैं उस पर अच्छे से लिख सकता हूँ, लिख सकती हूँ, मेरे पास है उसके लिए कंटेंट, तो आप औपचारिक पत्र को ही पिक करना, ठीक है, क्योंकि उसमें आपको लिखने के लिए बहुत सारी चीज़ें मिल सकती हैं कि आपको किसी, क्योंकि वो क्या होगा, या तो कोई शिकायत पत्र होगा तो आप उसके बारे में भी अच्छे से लिख सकते हो, अगर कोई कार्यालय से संबंध होगा आप उसको भी लिख सकते हो, प्रार्थना पत्र होगा तो आप उसको भी अच्छे से लिख सकते हो, तो आप इजीली लिख लोगे, उसमें आपको कंटेंट मिल जाएगा। आपको यहाँ पे भी कंटेंट मिल जाएगा अनौपचारिक में भी, लेकिन आप खुद से देखना, अगर आप ट्राई करोगे तो आपको औपचारिक पत्र ज़्यादा लगेगा कि हाँ मैं इसको बहुत अच्छे से प्रेजेंट करके लिख सकता हूँ या लिख सकती हूँ। तो ये सब आपकी चॉइस पर है, आपको दोनों मिलेंगे। हो सकता है किसी किसी बोर्ड में सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन ही मिल जाएगा कि आपको ये पत्र अटेम्प्ट करना है, लेकिन मोस्टली जो है आपको ऑप्शन मिलते हैं, दो पत्र दिए जाएंगे, उन दोनों में से आपको एक करना होता है, तो वो आपकी पूरी पूरी चॉइस है कि आपको कौन सा करना है। तो पत्र सबके बोर्ड में आएगा, तो जितने भी बोर्ड के बच्चे हैं, कोई भी बोर्ड है और कोई सी भी क्लास है, सभी को ये पत्र समझना है कि किस तरह से लिखना है, ठीक है। I hope आपको पत्र से रिलेटेड सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और बाकी जब हम मॉडल पेपर करेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट बोर्ड के कैसे कैसे बोर्ड्स में कैसे कैसे क्वेश्चन, कैसे कैसे पत्र आते हैं, तो वो हम डिटेल में और भी करेंगे, तो जिससे आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको ये चीज़ तो बिल्कुल समझ में आ गई कि पत्र लिखना कैसे है। तो ये चीज़ अब तक अगर शिकायती पत्र में या संपादक में, इन सब चीज़ों में अगर आप कंफ्यूज हो रहे होंगे तो वो कंफ्यूजन अब दूर हो गया होगा कि करना कुछ नहीं है, बस प्रार्थना पत्र में ही सारी चीज़ें चेंज करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye and take care.